नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल रोचक फैक्ट्स 003 में दोस्तों सावन मा को हिंदु धर्म में बेहत पवित्र माना जाता है और भगवान शिव शंकर को भी सावन का महीना अतिप्रिय है भगवान शिव को भोले नाद भी कहा जाता है वे अपने भक्तों पर जल्दी ही प्रसन हो जाते हैं देवता हों असुर हो या इनसान हो भगवान महादेव ने सभी पर अपनी कृपा बरसाई है माननिता है कि सावन के महीने में भगवान संकर के सौंवार के वरत रखने से हर मनुकामना पूर्ण होती है भगवान भोलेनात, भांग, बेलपत्र, आख, धतूरा और एक लोटा गंगाजल से ही प्रसंद हो जाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि भगवान भोलेनात, भांग, धतूरा, आक, बेलपत्र और गंगाजल उन्हें अत्यधिक्यों पसंद है और भोलेनात की पूजा में ये चीजें कैसे शामिल हुई दोस्तों आपको बताते हैं इसके बारे में शिव महापुरान के अनुसार जब देवताओं और असुरों ने साथ मिलकर सागर मंथन किया तो सागर मंथन से कई तरह के रत्न, एरावत हाती, अमरत, लक्ष्मी आदी निकले थे और साथ ही निकला था हलाहल विश्च, हलाहल विश्च इतना विसैला था कि इसकी अगनी से दसों दिसाएं जलने लगी, जिस में गले से नीचे नहीं उतरने दिया, उसे अपने कंठ में ही रोक लिया, जिस से उनका कंठ नीला पढ़ गया और भगवान शिव नील कंठ भी कहलाए जाने लगे, हलाहल विश्च का प्रभाव भगवान महादेव के मस्तिस्क पर चड़ने लगा, जिसकी वज़े से भग सक्ति स्वेम पर कठ हुई, और भगवान शिव का कई जड़ी बूटियों और जल से उपचार शुरू किया, आदी शक्ति मा भगवती के कहने पर सभी देवी देवताओं ने भगवान महादेव के सिर पर भांग, आक, दतूरा और बेलपत्र रख, निरंतर उनका जला जहें, जिसके कारण भगवान महादेव के मस्तिस्क का ताप कम हुआ, तभी से भगवान महादेव, जिने हम भोलेनात, शिव, रुद्रादी नामों से भी जानते हैं, उन्हें भांग, बेलपत्र, धतुरा और आख चड़ाया जाता है, तथा गंगा जल से उनका अभिशे किया जाता है, जिससे भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और भक्तों की मनुकामना पूर्ण करते हैं, तो दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन की घंटी प्रेस करें, और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर अवश्चे करें, आपका कीमती समय हमें देने के लिए धन्यवाद, नमस्कार.